नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल Alok's Vlog पर। दोस्तों, ये मेरी वही अपराजिता की सीडलिंग से तैयार पौधा है जिसे मैंने आप सभी को अपनी पिछली वीडियो में शो किया था। और ये मेरे वो डीआईवाई प्लांटर्स हैं जिनको मैंने तैयार किया था अपने हाथ से, और इन्हीं के अंदर जो है मैंने अपनी इन सीडलिंग से तैयार पौधों को जो है वो रिपोर्ट कर लिया है। और आपको मैं दिखाना चाहूँगा, बहुत अच्छी ग्रोथ इनके अंदर हो रही है और अपराजिता बहुत ही easy to grow and care है। तो पौधा होता है, इसको भी आप सभी अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए। खैर, आज मेरी वीडियो के टॉपिक जो है कुछ और ही है। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि कल मैं nursery गया था और वहाँ से मैंने कुछ प्लांट्स जो है वो परचेज किए थे। तो कल की जो मेरी वीडियो थी, बहुत सारे लोगों ने ये क्यूरियोसिटी दिखाई कि कौन-कौन से प्लांट लिए आपने, किस रेट में आपको पड़े। तो आज की ये मेरी वीडियो उसी से रिलेटेड है कि मैंने कल अपनी nursery visit के बाद वहाँ से कौन-कौन से प्लांट लिए और वो मुझे किस प्राइस में मिले। तो आप सभी मेरे साथ इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक, कमेंट और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ मेरे वो दोस्त जो मेरी इस वीडियो पे नए हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिए, जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। तो दोस्तों, ये है वो nursery visit के कुछ प्लांट्स जिन्हें मैं कल लेके आया हूँ परचेज करके। कुछ नहीं हैं, काफ़ी सारे हैं और ये जितने भी हैं इन सभी को मैं अपने गार्डन में जो है वो ऐड करना चाहता था। बस ये था कि जो इस समय सिचुएशंस बनी हुई हैं उन सिचुएशंस में मैं बार-बार जो है वो nursery नहीं जा सकता था। इस वजह से जो है ये पेंडिंग में थे और मैं इनको अपने गार्डन में नहीं ऐड कर पा रहा था। लेकिन कल की जब मेरी nursery visit हुई तो फिर जो है मैंने सोचा कि क्यों ना जो है अब इन सबको एक साथ ले लिया जाए, बार-बार आने से अच्छा है एक बार में ही सब कुछ ले लेते हैं। तो अभी मैं वन बाय वन जो है इन प्लांट्स को आप सभी को दिखाऊंगा और इनकी प्राइस भी आप सभी से शेयर करूंगा। वो प्राइस भी जो उसने बोली थी nursery वाले ने और वो प्राइस जिसमें मुझे ये प्लांट्स मिले हैं, ये भी मैं आप सभी से शेयर करूंगा। तो सबसे पहले मैं च-, आप दिखाना चाहूँगा आपको अपने इस प्लांट को। ये लेडी पाम है, बहुत ही खूबसूरत लगता है। जितने भी पाम की वैरायटीज होती हैं सारी की सारी मेरी फेवरेट हैं। और मेरे पास जो है इस समय bottle palm, areca palm, China palm ये सब थे। और ये लेडी पाम जो था ये भी मुझे बहुत ही खूबसूरत लगता है। इस प्लांट को जब भी पॉट के अंदर लगाओ तो इतना बुसी सा लुक दे देता है ये पॉट को, क्योंकि नीचे से इसमें ढेर सारे नए नए इस तरीके से जो है वो पप्स निकलते रहते हैं और इस तरीके से ये मल्टीप्लाई होकर बहुत ही बुसी लुक देता है। तो इसको लेने का दो रीज़न था।
150 इसका रेट उसने बोला था। तो मुझे इसके अंदर ऐसी कंडीशन दिखी कि अगर मैं इसको लेता हूँ तो मुझे इससे तीन प्लांट्स मिल जाएंगे। एक ये यहाँ से निकल जाएगा और एक इधर से यहाँ से निकल जाएगा और बीच में ये मेन वाला। तो इससे मैं टोटल तीन पॉट जो है वो बना लूँगा इन इस प्लांट का। और बहुत जल्दी ये मल्टीप्लाई होता है, तो जल्दी ही ये मल्टीप्लाई होकर मेरे ये बुशी लुक जो इसका अभी दिख रहा है ऐसा ही हो जाएगा। तो इस वजह से जो है मैंने इसको लिया। 150 बोला था उसने और 120 जो है इसका जो मैंने रेट प्राइस दिया वो उतने में मिला मुझे। तो ये है पहला प्लांट लेडी पाम। तो बहुत ही खूबसूरत लगता है ये मुझे। मैंने आप सभी को shopping की वीडियो में बोला भी था कि मुझे इतना अच्छा लगा कि मैं खुद को रहने ले, लेने से रोक नहीं पाया। और अगला ये प्लांट जो है ये मधुमालती की बुश वैरायटी है। आप लोगों ने देखा होगा मधुमालती जिसको झुमका वेल बोलते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगती है वो। और अक्सर ही जो है लोग उसको अपने घरों में as a creeper plant add करते हैं। वाइन होती है, बहुत ही खूबसूरत लगती है और बहुत ही हैवी क्वांटिटी में फ्लावरिंग करती है। तो ये उसी मधुमालती की जो है वो बुश वैरायटी है। ये पॉट के अंदर जब लगेगी तो ये वाइन की तरह नहीं दिखेगी, बल्कि एक ऐसे प्लांट की तरह दिखेगी जिस तरीके से हमारे अदर प्लांट लाइक हिबिस्कस वगैरह। यह तो ये मधुमालती की उस वैरायटी मुझे मिली। इसका उसने 120 बोला था और इसको 100 में दिया उसने मुझे। तो मधुमालती की बुश वैरायटी जो है ये भी रेयर ही होती है, बहुत कम देखने को मिलती है। तो इसकी एक मिनिएचर भी आती है, वो भी बुश ही होती है, लेकिन उसकी पत्तियां छोटी-छोटी होती हैं। तो एक बार तो उसके यहाँ मुझे वो मिल भी रहा था, लेकिन मैंने उस टाइम पर नहीं लिया था। मैंने बोला था उनसे कि जब कभी इस तरीके से इसका ये वाला बुश वैरायटी मिले तभी मैं लूँगा। तो ये मधुमालती की बुश वैरायटी मुझे हंड्रेड में मिली, वन ट्वेंटी बोला था इसका उसने। और अगला आपका जो प्लांट है वो एलमेंडा बुश है। इस पर काफ़ी सारे क्वेश्चन भी आए, क्योंकि वीडियो में दिख रहा था कि एलमंडा का प्लांट जो है वो हमारे सर ने कैरी कर रखा है, उसमें येलो कलर के फ्लावर भी आए थे। एक प्लांट मेरे पास ऑलरेडी अलमंडा का है जिसकी पत्तियां बड़ी हैं, तो ये उसी की अलमंडा की ही बुश वैरायटी है। इसमें भी येलो कलर के फ्लावर आते हैं और बहुत ही हेल्दी प्लांट है, काफ़ी बड़ा है। हालांकि nursery में ग्रुप में रखे रहने की वजह से इसकी नीचे की पत्तियां कुछ जो हैं वो गिर गई हैं। तो इस प्लांट का भी उसने 120 बोला था और इसको भी जो है उसने 100 में दिया। और इसका एक प्लांट तो सर ने लिया था जिसमें येलो कलर के फ्लावर ऑलरेडी आ रखे थे, और दूसरा मैंने लिया जिसमें अभी फ्लावरिंग नहीं हो रही है। हालांकि जो है फ्लावरिंग बड्स जो है वो बनना शुरू हो गई हैं। तो अगला प्लांट था ये अलमंडा का।
इसके बाद जो अगला प्लांट है वो लेमन का है, नींबू का। और नींबू जो है इस तरीके से जो ये कागजी नींबू आता है, ये साल भर जो है इसी तरह फ्लावर, एक तरफ फ्लावर्स देता रहता है, दूसरी तरफ इसके जो ये फ्रूटिंग होती है वो पकती रहती है। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जैसा कि आप सभी को पता है आज की कंडीशन में जो है वो शरीर में इम्यूनिटी बनाए रखने के लिए विटामिन सी कितना इम्पोर्टेंट है। और नींबू ऐसा प्लांट है जिसमें जो है प्रचुर मात्रा में विटामिन सी होता है। तो इसको अगर हम अपने गार्डन में ऐड करते हैं तो इसको पॉट में भी लगा सकते हैं, ग्राउंड में। हालांकि जो है मेरे पास ग्राउंड है तो मैं इसको ग्राउंड पे लगाऊंगा। तो अभी देखिए इसमें एक नींबू ऑलरेडी आ रखा है और जब ये लगेगा प्लांट तो अच्छे से ग्रोथ करेगा। इसका उसने जो है वो 90 बोला था और 80 में ये प्लांट मुझे मिला नींबू का। और अगला प्लांट आप सभी के सामने ये जो है ये है एक्जोरा की मिनिएचर वैरायटी जिसमें वाइट कलर के फ्लावर आते हैं। बहुत ही खूबसूरत लगते हैं एक्जोरा जितने भी होते हैं। और मेरे पास इस समय जो है ये एक्जोरा का तीसरा प्लांट है जिसमें वाइट कलर के फ्लावर आते हैं। पिंक कलर और येलो कलर के जो फ्लावर वाले प्लांट हैं वो ऑलरेडी मेरे पास लगे हुए हैं। तो इस प्लांट को उसने 60 में बोला था और 80 में बोला था सॉरी, और 60 में ये प्लांट मुझे मिला। तो एक्जोरा की मिनिएचर वैरायटी। उसके बाद क्रोटन का ये गोल्डन डस्ट जो कि बहुत ही खूबसूरत लगता है देखने में, तो इसका भी एक प्लांट मैंने लिया और एक प्लांट हमारे सर ने लिया था। तो ये भी जो है वो मैं दिखाना चाहूँगा। नीचे से इसके अंदर तीन प्लांट आए हुए हैं। 120 बोला था इसका उसने, और जब मैंने देखा कि इसके अंदर से मुझको तीन तीन प्लांट मिल जाएंगे तो बहुत ही कम कराने पर जो है उसने 100 में इसको हम सभी को दे दिया। तो एक प्लांट सर ने लिया, एक प्लांट हमने। तो ये कॉटन है जिसको इंडोर प्लेस करने पे बहुत ही खूबसूरत लुक निकल के आता है। पिछली बार मेरे पास था और मैंने इसको जो है आउटडोर लगा दिया था और ऐसी जगह पे लगा था कि बारिश हुई और ठंडियों में, और काफ़ी ज़्यादा बारिश होने की वजह से इनकी जड़ों में रूट रॉटिंग की प्रॉब्लम आई और ये प्लांट मेरा सूख गया। मैंने कटिंग बचाने की कोशिश की लेकिन मैं बचा नहीं पाया अनफॉर्चुनेटली। इस वजह से जो है मुझे जब फिर से दिखाइए तो मैं फिर से ले आया। अगला प्लांट आपका जो है ये है रेड कलर का एक्जोरा। एक्जोरा ये रेड कलर वाला भी बहुत ही देखने में खूबसूरत लगता है, गुच्छों में फ्लावर आते हैं। और ये एक ऐसा प्लांट है काफ़ी पॉपुलर है, अक्सर आपको हर जगह लगा हुआ दिख जाएगा। तो ये 60 में बोला था उन्होंने और इसको मुझे 50 में दिया उन्होंने। तो ये इतने सारे प्लांट्स थे जो टोटल मैं कल की shopping में अपने लेके आया हूँ। और जो मुझे इसमें सबसे ज़्यादा जो अच्छा लगा वो ये लेडी पॉम और ये मधुमालती की वुस वैरायटी। तो आप सभी को कैसी लगी मेरी ये shopping plants shopping haul की वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ये भी बताइएगा कि आपके वहाँ ये प्लांट्स जो हैं वो किस रेट में अवेलेबल हो पाते हैं और अवेलेबल हो भी पाते हैं कि नहीं। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट करके बताइएगा। ऐसी ही किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.